तो जैहिंद नमस्कार मैं सुरसर रावसर आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूँ जैसा कि आपने थम्नेल को देखकर इस वीडियो में आपने क्लिक किया है तो आज मैं उसी के उपर बात करने वाला हूँ जैसा कि आप सबको दिखाए दे राशर सेकंड ग्रेड जो आपकी आरपी असी दवारा एक्जाम होना है समस्कृत विवाग का एक्जाम होना है उसकी उपर हम बात करने वाले हैं तो पिछले ही दिनों में जब हम बात कर रहे थे तो नॉमंबर वाले मैंने में जो फर्स्ट ग्रेड जो है जो समस्कृत सिक्षा जो है उसमें जो एक्जाम आपका हुआ था लेकिन अब हम बात करेंगे पहरे साथियों आप सब के लिए और पियसी सेकंड ग्रेड समस्कृत सिक्षा विवाग एक्जाम सेडूल हो चुका है जारी और अब आपके लिए 20 से 24 दिन जो है वो आपके बीच में बचे हुए है उनकी जो है वो हम त्यारी कैसे करें आप सब को यहां पर अच्छी तरीके से याद रखना है सबसे पहले तो हम एक्जाम डेट्स के बारे में बात कर लेते हैं अब कुछ बच्चों के मन में ये स्वाल आ रहा होगा कि सर इसमें सीटें तो थोड़ी सी होगी ना मात्तर होगी ये प्रतेक सब्जेट हो किसी को दो सीट आ रही है तो किसी को चार आ रही है तो किसी को आठ सीट आ रही है ये आपको ख्याल रखना है नहीं है आप अगर फर्स्ट ग्रेड स्कूल सिक्षा के आप त्यारी कर रहे हो आप सेकंड ग्रेड स्कूल सिक्षा के त्यारी कर रहे हो तो भाईया आपको क्या नहीं करना है एक्जाम बिलकुल भी आपका मिस नहीं करना है तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करने जा रहे हैं पैरसातियो राजस्तान लोग सेवा आयोग प्रेस नोट जो है याने कि शाम को तीन बार 12-2024 को यह जारी किया गया था आयोग द्वारा ब्रिष्ट अध्यापक प्रतियों की प्रिक्षा 2024 समस्क्रिस्ट स्ख्षा विवाग के मुशार विश्यवार आयोजन मिल सार्त किया जाएगा यानि कि हम January 2024 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप सब के लिए इसके जो exam form जो भरे गए थे उसकी seat जो है वो कितनी कितनी आपकी रहने वाली है वो आप एक अलग से जो आपका जो आपके जो RPS यह वहाँ पर आपको यह performer मिल जाएगा अगर नहीं मिले तो आप यह टेलीग्राम जो है वो जोईन कर लेना जिसका डिक जो है डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक लगा हुए सर आप देखी गई सैड में सब्जेक्ट लिखी हुए सबसे पहले सोशल साइंस असस्ती हिंदी जीक एंड एज्यूकेशन साइकोलोजी साइंस है मैथमेटिक्स है समस्कृत है और इंगलीस है यानि कि यह आपके छे सब्जेक्ट और एक आपका जो जीक्के वाला जो common जो paper होगा वो सब के लिए होगा देखो इसको लगबख सेंटर में डाला गया है आपके लिए सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं पहरे साथियों कि जीक्के वाला जो एक्जाम है वह आपका कब होने वाला है यानि कि 29, 12, 2024 बार रवीवार को यहाँ पर इसको दो सिप्ट में करवाया जाएगा साड़े नो से लेकर आपका साड़े ग्यारा बज़े तक इसका जो वक्त समय रहने वाला है पहरे साथियों वो आपका क्या रहेगा पहरे साथियों यहां पर ठीक है यहां पर इसका जो समय वो दो घंटे रहने वाला है उसी दिन शाम की सिप्ट में आपका साइंस का पेपर होगा यानि साइंस वाले जो ब्रिष्ट द्यापक है उनका जो पेपर है वो आपका संडे को 28 से लेकर आपक पांच बज़े तक ये दो घंटे आपका 30 मिनट का समय जो दिया गए अब हम SST वालों की बात कर लेते हैं पहरे साथियों तो सोशल स्टेडी की अगर बात करी जाए सोशल साइंस की तो उनका जो पेपर है बारसनी वार को पहली सिप्ट में मौर्निंग सिप्ट में इसका जो एक्जाम है वो आपका यहां पे साड़े नो से लेकर बारा बज़े तक आपका एक्जाम यहां पे होने वाला है यह आपकी मौर्निंग सिप्ट है और उसके बाद में उसी दिन 28 तारिक पहले दिन हिंदी वालों का एक्जाम होने वाला है पहरे साथियों हिंदी वालों लेड़ा होगा 29 तारी को मौर्निंग वाले सेशन में आपका जिक्के वाला जो सब के लगता है पेपर वो आपका यहां पे जिसमें जिकेंड साइकोलोजी आपके होने वाली है उसका जो एक्जाम अब आपका साड़े नो से तो आपको हिंदी वालों के लिए जो टाइम है व आपका साड़े नो से जो है वापका बारा बज़े का समय रखा गया है और सेकंड सिप्ट का जो टाइम है वो दो बज़ कर तीज से पांच बज़े तक का टाइम रखा गया है टाइम बिल्कुल सोच समझ के निर्धारित यहां पे किया गया है समस्कृत वालों का जो एक्जाम होने वाला है यह रामनिवास मेता जो आपके RPSC के सची है अब यहां से आपको इस बात को समझ रहे हैं अब ऐसाब सामाजिक वाले सामाजिक वाले जो है उन विद्यारतियों को यहां पर 28 तारीक को और सामाजिक वालों को 29 तारीक को दो दिन भया पेपर देना है जो हमाजिक सब्जेक्ट के बात करूँगा तो वह आपका सिफ्ट वन में देंगे और यहां पर जिक्ए वाले की बात करूँगा तो सिफ्ट वन में देंगे तो यहां पर आपको ध्यान में रखना है यहां पर जिक्ए का एक्जाम होगा और यहां पर आपका सब्जेक्ट का, यह दो तारिक आपको याद रखने होगी, SST वालों के लिए दो तारिक आपको याद रखने होगी, 28, 12 और 29 बारा को एक्जाम होने वाला है, उसी प्रकार से हम हिंदी वालों की बात करते हैं, तो हिंदी वालों का 28, 12 को यहां फर फ़र्स्ट शिप्ट में आपका subject का पे second shift में होगा ठीक है उसका क्या होगा second shift में होगा और 28 12 को इनका first shift में GK का paper यहां पे होने वाल है तो हिंदी वालों को 28 और 29 तारिक दो दिन जो है वो आपके exam देने हैं इसी परकार से SST वालों को भी दो दिन exam देने होंगे तो ध्यान रखना SST वालों के लिए और हिंदी वालों के लिए दो दिन रिज्रव रखे गए हैं उसके बाद में तीसरा नंबर जो आता है वो पैरसात्यू वो विज्ञान वालों का नंबर आता है उसके बाद में mathematics वालों के लिए क्या है mathematics वालों के लिए 29 और 30 दो तारिक रखे गई है mathematics वालों के लिए 29 और 30 रखे गई है उसी परकार से समस्कृत वालों के लिए 29 और 30 समस्कृत वालों के लिए 29 और 30 रखे गई है इनके लिए 29 और 30 रखे गई है इनके लिए 29 और 30 अब हम कैसे जो है मैं हिंदी की बात करूँगा यहां पर कि हिंदी की अपने जो त्यारी जो है वो अब अंतिम दिनों में हम कैसे करें तो प्यारे साथ यो हम हिंदी की त्यारी जो है अंतिम दिनों में हम कैसे करें आपको पता है भाग जो ए है उसमें आपकी ग्रामर जो है वो अत्यदिक आती है, भाग जो खंड एक है, उसमें grammar के बहुत अच्छे question आते हैं, और grammar की प्यारी तो आप लोगों की होगी, अगर नहीं है, पूरी grammar का revision करना चाहते हो, तो इसी YouTube चैनल पर जाकर पूरी grammar जो हो फ्री में करवाई होगी, साथ इसाथ में, अगले आपके द रिकोर्ड, लाइव ना देकर आप रिकोर्ड, आप देखोगे, यूटूब चैनल पर आपको हिंदी की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, शाहनदार तरीकी से, अब यहाँ पर साथ इसाथ में, अपने बात करते हैं, पहरे साथ यो, साहित्य की, और कवे सास्तर की, आप जहां भ नई चीज़ आपको कुछ नहीं करनी है, जिस परकार से आप ठोरी पढ़ रहे हैं, उसी परकार से आप ठोरी पढ़ते रहेगा, लेकिन अब सबसे ज़्यादा जो वक्त आपको देना है, पहरे साथ यो, MCQs के देना है, साथ इसाथ में, अगर आप जो PYQ जो है, प्रिव आप PYPर को Cancel भी नहीं कर सकते हो, तो सबसे पहले बड़ी चीज़ तम आपको PYPर कैंसल करने की भूल कोई भी विदारती नहीं करना, हो सकता है, आप PAS नए हो, तो नए हो, कोई फरक नहीं पड़ेगा, लेकिन PYPर कैंसल मत करना, पेपर देने के लिए जाना, उसके बा जो स्कूल समस्क्रिट सिक्ष्या का जो एक्जाम हुआ था उनके भी प्रस्षन आप अच्छी तरीके से पढ़ लेना आपके हिंदी ग्रामर के पूरी जिम्हेदारी मैं लेता हूँ ठियोरी अगर पढ़ने है तो आपको पहले से करवाई हुए MCQ आज से ही आपके क्या हो जाएंगे शुरू हो जाएंगे टोपिक वाईज MCQ हम लगातार जो है वो हम करने वाले हैं तो ये छोटा सा वीडियो आपको कैसा लगा अगर आप समस्क्रित विवाग का हिंदी से एक्जाम देते हैं तो नीचे आप येस येस जरूर कमेंट लिखोगे टेलिग्राम आप जोइन कर लेना और इनके पदों का बार विगबरण आप जानना चाहते हैं तो टेलिग्राम जो है जिसका लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में लगए सुरसर रावसर सर्च करोगे तो आपको टेलिग्राम मिल जाएगा उसके उपर मैं वो सूचना जो है डाल दूँगा आशा और उमीद के साथ में ये वीडियो अच्छा लगा होगा ठीक है भैतर लगा होगा अच्छा लगे तो कमेंट जरूर करना आप सब का बहुत बहुत आभार नमस्कार थेंक्यू